So hey guys, news boy here. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात कर लेते हैं मेरे बारे में। तो एक दिन पहले मैंने अपने वीडियो में बोला था कि मेरे चैनल पर जो एट लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने वाले हैं, मैं चाहता हूं कि अट्ठाईस जून मतलब मेरा बर्थडे है, तो उससे पहले जो है एट लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाए। तो जैसे मैंने वो बोला था उसके बाद जो है दस हज़ार सब्सक्राइबर्स बढ़ गए मेरे चैनल पर, which is insane. तो यार जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जरूर से सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियोस को देखते हो मेरे लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। तो ऐसे नहीं करते यार, सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं gauravzone के बारे में। तो gauravzone ने कल अपने चैनल पर एक डिस ट्रैक रिलीज कर दिया जिसका टाइटल है baap aaya. वहां पर उस डिस ट्रैक में जो है gauravzone ने बहुत सारे यूट्यूबर्स को डिस किया है, जैसे lakshay chaudhary, S R V vlogs, andy Gujjar, gutsy ladka and मुझे भी डिस कर दिया भाई। कुछ दिन पहले उस डिस ट्रैक का जब टीजर आया था तो मैं अपने चैनल पर प्रमोट कर रहा था भाई डिस ट्रैक को कि gauravzone जो है बहुत जल्द हेटर्स को रिप्लाई करते हुए एक वीडियो बनाएंगे, ऐसा वैसा मैंने बोला था। मुझे नहीं पता था वो एक डिस ट्रैक है एंड मुझे भी डिस करने वाला gauravzone. जैसे कि मैं बोला मेरे साथ जो है बहुत सारे यूट्यूबर्स को डिस किया है, जैसे lakshay chaudhary. lakshay chaudhary जो है अपने इंस्टाग्राम पर रिप्लाई किए gauravzone का उस डिस ट्रैक को। वो लिखे, हाय gauravzone भाई, पड़ी लकड़ी लेने का इतना शौक क्यों है, आओ तुम्हारा पिस ट्रैक ब्रेक डाउन करते हैं फुल बैलून्स लगाकर। I was the guy जो ट्विटर स्पेस में गोबर जोन को डिफेंड करा था ओवर his dog वाला इंसिडेंट, बट गोबर भाई ने प्रूव कर दिया कि वो एक सेल्फ मेड कार्टून है। फिर वो एक स्टोरी पोस्ट किए
ओए राज्य को gauravzone ने डिस कर दिया अपने यूट्यूब विच। वो बोला सारे रोस्टर है कुत्ते। ओए gauravzone, मैं तेरे डिस्को रखता हूँ उत्ते।
एंड मैं आज लक्ष्य भाई से पूछा था कि क्या वो वीडियो बनाने वाले gauravzone के ऊपर, तो gauravzone के ऊपर यस वो वीडियो बनाने वाले हैं एंड वो वीडियो जो है कल सुबह आने वाला है। और वो जो एक डिस ट्रैक भी बनाने वाले gauravzone के ऊपर। gauravzone ने जो srv vlogs को भी डिस किया था आपको पता होगा, तो एस आर वी भी अपने इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी पोस्ट किया जहां पर वो लिखे, जवाब देना पड़ेगा, इस बार गलत हुआ मेरे साथ, this time it's personal, live at six thirty. तो पता नहीं अब वो इंस्टाग्राम पर लाइव आएंगे या फिर यूट्यूब पर। Let's see इसके ऊपर कुछ रिएक्ट करते हैं एस आर वी तो मैं आप लोगों को बता दूंगा।
बचपन से ही मेरे को एक चीज सिखाई गई है कि आप सही को सही बोलो, गलत को गलत बोलो, सच का साथ दो। मैंने हर बार इसके गलत होते हुए भी इसका साथ दिया, इसके गलत होते हुए भी मैंने इसका साथ दिया, इसको सपोर्ट करा एवरी टाइम, एवरी टाइम। और जब लिमिट पार हो गई ना, मेरे को लगा भाई ये बंदा बहुत गलत गलतियां कर रहा है, अंधाधुंध गलतियां कर रहा है, किसी की भी साथ गलत कर रहा है। मैंने पिछली एक्सपोज वीडियो भी बनाई थी, वो एक एक्सपोज वीडियो थी ही नहीं, वो मैंने बस अपना पॉइंट रखा था। मेरे को बनानी होती गाइस, मेरे पास इतना इसके खिलाफ पड़ा है, इतना पड़ा है, मैं ना डेली की दो वीडियो बना दूंगा अगले दो सालों तक, इतना कंटेंट पड़ा है और कोई उस चीज को गलत प्रूफ नहीं कर पाएगा, क्योंकि मेरे पास सारे प्रूफ है, सारी एक एक बातें हैं, वो मेरे पास पड़ी हैं। मैंने उसको कभी बाहर नहीं निकाला, ना मैं निकालना चाहता, ना मैं निकालूंगा आने वाले टाइम में। बट ये जो इसने काम किया भाई, जबरदस्ती का पोक करना, पिछले दो साल से भाई आप अपना काम कर रहे हो, मैं अपना कर रहा हूँ। अगर आपको इतनी नफरत होती तो आप तब क्यों नहीं रिप्लाई दिया आपने मेरे को जब मैंने वीडियो बनाई?
ये जो कंट्रोवर्सी हुई केस की, जो भी इसने कुत्ता उड़ाया, भाई अब मैंने बोला कुत्ता उड़ा जाके, मैंने केस करवाया, जो आप मेरे को इन्वॉल्व कर रहे हो इस कंट्रोवर्सी।
ऑल्सो उसी के ऊपर gutsy ladka भी रिएक्ट किया था, वो एक स्टोरी पोस्ट किया था जहां पर वो लिखा, यार ये दोनों सी एक टाइम पे क्यों सी करते हैं, अब समझ नहीं आ रहा है किस पे वीडियो बनाऊं पहले, क्या गाना था भाई। तो यहाँ पर जो है gutsy ladka Y P M and gauravzone के बारे में बात कर रहा है। तो अभी करंटली gutsy ladka का जो है वाई पी एम के साथ भी कॉन्ट्रोवर्सी चल रहा है, वही पुराने वाले मैटर को लेकर आपको पता होगा मैंने अपने वीडियोज में कवर किया था कुछ टाइम पहले। अब इसके ऊपर andy gujjar कुछ भी रिएक्ट नहीं किया, अगर करते then फिर मैं आप लोगों को बता दूंगा। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई तुम रिप्लाई नहीं दोगे क्या, तो मैंने अपने सेकंड चैनल पर एक वीडियो अपलोड कर दिया, जाके देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब अगली अपडेट के बारे में बात करेंगे ayush yadav के बारे में। तो इनका एक चैनल है जिसपे आप देख सकते हो ट्वेल्व लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर्स है। तो इनसे रिलेटेड एक आर्टिकल आउट हुआ है न्यूज एक्स के वेबसाइट पर, जहां पर लिखा हुआ है Ayush Yadav loved by millions for his acting skills, paving paths to his Bollywood debut with Saloni Mittal. With eleven lakhs followers on Instagram and twelve lakh subscribers on YouTube, Ayush Yadav is a social media star. Is currently in talks with a popular director to play the lead in a movie. तो यहाँ पर इस आर्टिकल में लिखा है कि ayush yadav जो है पॉपुलर बॉलीवुड डायरेक्टर के साथ अभी बात कर रहे हैं एंड शायद से वो जो है बॉलीवुड डेब्यू करने वाले उनके गर्लफ्रेंड के साथ यानी saloni mittal के साथ। saloni mittal भी आपको पता होगा ये काफ़ी पॉपुलर टिकटॉकर थी एंड इनके इंस्टाग्राम पर भी काफ़ी अच्छे खासे फॉलोअर्स हैं। तो वही है शायद ayush yadav एंड saloni mittal बहुत जल्द बॉलीवुड में डेब्यू करने वाले हैं। जी हाँ, उससे रिलेटेड उनका बात चल रहा है, वही इसी आर्टिकल में लिखा गया है। अगर आप वो आर्टिकल पढ़ना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके पढ़ सकते हो। तो चलिए अब अगली अपडेट के बारे में बात करेंगे dr vivek bindra के बारे में। तो dr vivek bindra जो है रिसेंटली जो वीडियो अपलोड किए थे उनके चैनल पर, वहां पर जो है वो पोक किए टिकटॉकर्स को। टिकटॉकर्स इन the sense जो शॉर्ट वीडियोस बनाते, लिपसिंग करते हैं, जो मैं उनके वीडियो से वो वाला क्लिप आपको दिखाता हूँ जहां पर dr vivek bindra ने जो है टिकटॉकर्स को रोस्ट किया।
ए, हमारे देश के लोगों की तरह नहीं, हमारे यहाँ बच्चे सारे ऐसा ऐसा करके डांस करते हैं बॉलीवुड से, वो म्यूजिकली टिकटॉक पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं और कुछ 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 हिल हिल डुल डुल के अपना कैमरा बना। ये बॉलीवुड से सीख करके आया, बैम्बू स्कूल बना दिया।
चलिए अब अगली अपडेट के बारे में बात करेंगे b boys के बारे में। तो इनका एक चैनल है जिसमें ऑलमोस्ट फाइव लाख सब्सक्राइबर्स है। तो रिसेंटली अपने यूट्यूब पर कुछ स्टोरीज पोस्ट किए जहां पर वो बताए कि बहुत सारे लोग जो क्या करते हैं उनका वीडियोस को जैसे वो अपलोड करते हैं उनका वीडियोस को डाउनलोड करके रिएक्शन डालते हैं, मतलब रिएक्शन चैनल्स के ऊपर रिएक्ट किया बेसिकली b boys. मतलब क्या करते हैं वो रिएक्शन चैनल्स वाले, जैसे b boys अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करता है वो लोग डाउनलोड करके उसको रिएक्ट कर देते हैं एंड ऑब्वियसली उसके वजह से उसके व्यूज पर इफेक्ट पड़ता है। तो काफी ज्यादा गुस्सा था उन रिएक्शन चैनल्स के ऊपर एंड वो बोल रहा था कि वो जो स्ट्राइक भी मारेगा अभी अगर कोई उनका वीडियो को अपलोड करने के एक महीने के अंदर अंदर रिएक्शन डालता है तो। आप देखिए b boys क्या कहा।
क्या यार भाई, कल ही तो मैंने वीडियो अपलोड दिया है, उसको उठा के रिएक्शन के नाम पर कोने में एक साइड में वीडियो लगा के रखा है मेरा, और रिएक्शन के नाम पर री अपलोड। एटलीस्ट तो चार हफ्ते तक रहने देता है यार, क्या मतलब लाइक आप मेरे वीडियो क्लिप्स को थर्टी सेकेंड तक आराम से यूज़ कर सकता है, कोई इशू नहीं है। बट पूरा का पूरा वीडियो मतलब उठा के रिएक्शन के अंदर कोना पर लगा के वो मतलब क्या ये मतलब क्या मतलब समझ में नहीं आया मेरे को। बट स्ट्राइक जाने वाला ये पक्का है मेरे दोस्त। मैं आपको कह रहा हूँ कि ऐसा करते ही नहीं करना, किसी का वीडियो उठा के रिएक्शन के नाम पर री अपलोड मतलब ये गलत है, गलत है ये। जो लोग मेरे वीडियोस को वन महीने के अंदर मतलब जो लोग डालता है उन लोगों के पास तो स्ट्राइक जाने वाला है, पक्का स्ट्राइक जाने वाला है मेरी तरफ से। ओके, जो लोग री अपलोड करके रखा है ना दो दिन के अंदर वो लोग वीडियो नहीं आते हैं ना, उनके पास पक्का जाने वाला है copyright strike. I am sorry यार, मेरे को देना पड़ेगा, ये गलत है। हर किसी के भी वीडियो उठा के मत डालो, उनको बहुत बुरा लगता है।
चलिए अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं total gaming versus ashish chanchlani के बारे में। तो जैसे कि आप सबको पता होगा total gaming जो है रिसेंटली ashish chanchlani को क्रॉस करने वाले थे in terms of subscribers and बनने वाले थे second most subscribed individual YouTuber in India after Carry Minati. So yes, वैसा ही हुआ, total gaming ने जो है ashish chanchlani को क्रॉस कर दिया इन टर्म्स ऑफ सब्सक्राइबर्स, जैसे कि आप देख सकते हो, एंड बन गए second most subscribed individual creator in India. So yes, my hearty congratulations to him. तो चलिए अब अगली अपडेट के बारे में बात कुछ है harsh beniwal के बारे में। तो harsh beniwal का एक वीडियो आ रहा है, आपको पता होगा जेसिका से रिलेटेड, उसका एक हाइप बना हुआ है कि who killed Jessica, आपको पता होगा। इसका वो एक ट्रेलर अपलोड किया था उनके सेकंड चैनल पर। उसी के बारे में बताते हुए harsh beniwal अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट भी किए थे जहां पर वो लिखे who killed Jessica, mark the date nineteenth June two thousand twenty-one two P M, biggest and most amazing project of team Harsh Beniwal, hype the comment section right now, मिलते हैं जल्दी आपके फेवरेट चैनल harsh beniwal पे। तो जैसे कि यहाँ पर वो बताया उनका वीडियो जेसिका से रिलेटेड वो जो है nineteenth June two thousand twenty one two P M को आ रहा है। एंड वो आज अपने इंस्टाग्राम पर एक और स्टोरी पोस्ट किया जहां पर उन्होंने जो है यूट्यूब पर सर्च किया हुआ था कि who killed Jessica, and उसके ऊपर जो है बहुत सारे चैनल्स ने वीडियोस अपलोड करके रखा है एंड वो लिखे what a hype. And yes, बहुत ज्यादा हाइप बना हुआ है harsh beniwal का ये वीडियो को लेकर। Let's see ये वीडियो उनका कैसा होता है। तो चलिए अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं neon man के बारे में। तो रिसेंटली जो है एक बंदे ने ट्विटर पर एक ट्वीट किया था, हाथ जोड़ता हूँ YouTube news channels neon man news boy की भुवन भैया की माँ बाप के नाम पे कैपिटलाइज ना करे और बेशर्मों की तरह व्यूज ना छापे। मतलब वो बोल रहा है कि भुवन बाम के जो पेरेंट्स एक्सपायर हुए रिसेंटली उनके ऊपर वीडियोज ना बनाए एंड व्यूज ना छापे। तो उसके ऊपर neon man रिएक्ट किया, वो उस ट्वीट को रिप्लाई दिया, वो लिखा so the first thing that came in your mind after hearing the news is this, instead of sending condolences and strength to him you tweet this out, बेशरम कौन हुआ। मैंने अपने वीडियो में भुवन बाम के पेरेंट्स के बारे में बात नहीं किया था, जो भी हुआ आपको पता ही होगा। May Bhuvan Bam's parents rest in peace, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। तो बस आज के लिए बस इतने अपडेट्स थे। अगर तो वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो।